गाइज वैसे तो बहुत दिनों के बाद टेक न्यूज़ आ रही है हमारे चैनल पे, बट यहाँ पे बहुत सारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी तो मैंने सोचा कि क्यों ना आप लोगों को बता दूं एंड आप लोगों को अपडेटेड कर दूं। तो चलिए जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज यहाँ पर सबसे पहले जो अपडेट है वो जियो के एयर फाइबर से रिलेटेड है। तो अगर आप जियो का एयर फाइबर लेने का सोच रहे हो या फिर ऑलरेडी आपके पास है, तो मैंने जो है वो सिक्स मंथ्स कंप्लीट कर दिया है एयर फाइबर को यूज़ करते हुए, यानी कि मेरे को यहाँ पे सिक्स मंथ्स हो चुके हैं एंड सिक्स मंथ्स के बाद मेरा क्या एक्सपीरियंस रहा है ओवरऑल उसके बारे में मैंने चर्चा की है एंड मैंने को बताया कि क्या क्या प्रॉब्लम मेरे को यहाँ पे सहना पड़ा था एंड अभी कैसा चल रहा है एंड क्या आपको लेना चाहिए फिर नहीं लेना चाहिए, उसी के बारे में मैंने बात करा है। एंड मैंने एक वीडियो बनाई है अपने चैनल पर जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो उस वीडियो को जरूर से एक, एक बार आप चेकआउट कर लेना ताकि आप लोगों को पता चले कि Jio air fiber लेना सही है या फिर नहीं है, या फिर क्या क्या प्रॉब्लम का सामना आपको करना पड़ सकता है, या फिर ओवरऑल जो भी चीज़ें हैं, जो भी सही चीज़ें हैं उसके बारे में मैंने आपको बताया है। तो अगर आपको वीडियो मतलब देखना है एंड आपको कनेक्शन लेना है तो एक बार जरूर से एक बार चेकआउट कर लेना वीडियो को, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। गाइज मुझे इतना तो पता है कि आप में से सभी लोग व्हाट्सएप यूज़ करते हो एंड व्हाट्सएप जो है वो दिन प्रतिदिन नए नए फीचर्स जो है लॉन्च करता जाता है ताकि जो यूजर का एक्सपीरियंस है वो और बेहतर हो एंड व्हाट्सएप थोड़ा सा वो और चलाए, ठीक है। इसी कारण से यहाँ व्हाट्सएप में कुछ और न्यू फीचर्स ऐड होने जा रहे हैं जिसके बारे में आपको बताना चाहूँगा। तो वो कौन कौन से फीचर हैं जो कि बहुत जल्द आप लोग को देखने को मिल सकते हैं व्हाट्सएप में। तो सबसे पहले जो फीचर है वो लॉक्ड चैट्स का है। आप लोगों को पता होगा ऑलरेडी लॉक्ड चैट्स का फीचर आपको मिल जाता है व्हाट्सएप में, बट जो लिंक डिवाइसेस होते हैं, जैसे कि अभी आपको पता होगा कि आप जो है अपने व्हाट्सएप को चार और डिवाइस में लिंक कर सकते हो, मतलब एक ही व्हाट्सएप अकाउंट को आप चार जगह यूज़ कर सकते हो एंड उसमें लॉक चैट का ऑप्शन नहीं था। तो बहुत जल्द ये फीचर आने वाला है जब भी, जिसमें आप क्या कर सकते हो कि जितने सारे डिवाइसेस में आपने व्हाट्सएप को लॉगिन करके रखा होगा अब वहाँ पे भी आप इसको लॉक कर पाओगे, ठीक है। तो ये फीचर आप लोगों को बहुत जल्द देखने को मिलने वाला है। इसी के साथ यहाँ पे status status updates up to one minute, यानी कि जैसे थर्टी सेकेंड तक व्हाट्सएप के स्टेटस को हम लोग अपडेट कर पाते हैं, तो बहुत जल्दी एक फीचर आने वाला है जिसके बाद से आप जो है वो एक मिनट तक का जो वीडियो है वो आप स्टेटस पे लगा पाओगे, जिसके कारण से आप बड़ी बड़े वीडियोस अगर कुछ लगाना चाहते हो तो उसको आप लगा पाओगे, ठीक है। बहुत बार बहुत सारे वीडियोस होते हैं जो थोड़े से लंबे होते हैं एंड हम उनको अपलोड नहीं कर पाते या फिर पार्ट बाय पार्ट आपको अपलोड करना पड़ता है, तो वो चीज़ से आप बच जाओगे एंड थोड़ा सा आपका काम आसान हो जाएगा, ठीक है। तो ये फीचर भी यहाँ पे आने वाला है। इसी के साथ न्यू चैनल्स का आपको एक फीचर देखने को मिला मिले, मिलेगा, मतलब बहुत सारे चैनल्स को आप एक्सप्लोर कर पाओगे, ये एक फीचर आने वाला है। हिडन कम्युनिटी ग्रुप चैट्स, मतलब ये सब न्यू न्यू फीचर्स यहाँ पे लॉन्च होने वाले हैं। गाइज अगली जो खबर है वो उन लोगों के लिए है जो कि जियो फाइबर या फिर Jio air fiber का कनेक्शन ऑन करते हैं। अगर आप भी Jio air fiber या फिर जियो फाइबर का कनेक्शन आप यूज़ करते हो तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि एक न्यू रिचार्ज प्लान आया है जो कि आठ सौ अट्ठासी रुपीज़ का है एंड इस वाले प्लान में आपको क्या कुछ मिल सकता है वो चलिए उसके बारे में आपको बताता हूँ। तो बेसिकली ये एंटरटेनमेंट पैकेज है जहाँ पे आपको थर्टी एम बी पी एस का प्लान मिलता है, यानी कि स्पीड आपको थर्टी एम बी पी एस की मिलेगी, बट यहाँ पे आपको पंद्रह O T T ऐप्स का आपको यहाँ पे सब्सक्रिप्शन मिलने वाला है, जो कि मेन है इस वाले प्लान में। अभी क्या क्या मिलने वाला है आपको बता दूं, यहाँ पे आपको जियो सिनेमा का प्रीमियम मिलेगा सब्सक्रिप्शन, इसके साथ आपको नेटफ्लिक्स का यहाँ पे सब्सक्रिप्शन मिलेगा एंड प्राइम वीडियो का भी आपको सब्सक्रिप्शन मिलेगा and Disney plus Hotstar and और भी कुछ कुछ यहाँ पे आपको सब्सक्रिप्शन मिलने वाला है। मतलब ये सब चीज़ें जो मेन है वो आपको मिलने वाला है, इसके साथ और कुछ आपको सब्सक्रिप्शन मिलने वाला है, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे आठ सौ अट्ठासी रुपीज़ इसी के लिए लिया जा रहा है एंड कंपनी ने इसको अनलिमिटेड प्लान बोला है, बट जो डेटा यूसेज है वो यहाँ पे हज़ार जी बी आपको मिलने वाला है एयर फाइबर में एंड आपको तीन हज़ार तीन सौ जी बी मिलने वाला है जियो फाइबर में, ठीक है। तो ये आपको डिफरेंस यहाँ पे देखने को मिल जाता है, मतलब प्लान वगैरह सेम है बट जो यहाँ पे डेटा का जो है वो लिमिट है वो एयर फाइबर में आपको एक हज़ार जी बी मिलता है एंड आपको जियो फाइबर में तीन हज़ार तीन सौ जी बी मिलता है, ठीक है। तो ये डिफरेंस आप लोगों को देखने को मिलता है, बाकी सब कुछ आपको सिमिलर ही देखने को मिलेगा। गाइज अगली खबर यहाँ पे वोडाफोन आइडिया के 5G रोल आउट को लेकर है। तो यहाँ पे अगले सिक्स मंथ्स में यानी कि अगले छः महीने में जो है यहाँ पे वोडाफोन आइडिया मतलब एक लार्ज स्केल पे, एक बिग स्केल पे अपने 5G को रोल आउट करने वाला है। यानी कि बहुत सारे शहरों में जो है वो आपको वोडाफोन आइडिया का 5G देखने को मिल जाएगा। फिलहाल तो जो है वो फोर स्टेट्स में अवेलेबल है, मतलब फोर सर्कल्स में अवेलेबल है, जैसे कि महाराष्ट्र में अवेलेबल है, महाराष्ट्र के पुणे में अवेलेबल है एंड यहाँ पे दिल्ली में अवेलेबल है, पंजाब में अवेलेबल है, चेन्नई में अवेलेबल है। तो ये कुछ यहाँ पे सर्कल्स में जो है यहाँ पे वोडाफोन आइडिया का फाइव जी अवेलेबल है। बट बहुत जल्दी और भी बहुत सारे जगहों पे और भी बहुत सारे सर्कल्स में आप लोग को जो है वो वोडाफोन आइडिया का फाइव जी जो है देखने को मिल जाएगा। एंड जो लोग इंतज़ार कर रहे थे वोडाफोन आइडिया में रह के कि भाई फाइव जी मिल जाए, फाइव जी मिल जाए, तो बहुत जल्द देखने को मिल जाएगा, ठीक है। एंड फ्री वाले प्लान के बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता, बट कंपनी जो है वो पचपन हज़ार करोड़ रुपए यहाँ पे इन्वेस्ट करने वाली है ये फाइव जी को रोल आउट करने के लिए, जो कि बहुत बड़ी बात है। एंड यहाँ पर देखते हैं ये कब तक जो है हमें वोडाफोन आइडिया का फाइव जी देखने को मिलने वाला है। वैसे मैं वोडाफोन आइडिया का एक सिम यूज़ करता हूँ एंड मेरे यहाँ पे फाइव जी तो बिल्कुल भी नहीं चल रहा है। आपके यहाँ पे चल रहा है कि मतलब आप कहाँ पे रहते हो, चल रहा है कि नहीं चल रहा है, तो उसके बारे में मेरे को जरूर से बताएं, ठीक है। गाइस अगली खबर Xiaomi लवर्स के लिए, यानी कि जो Xiaomi का फ़ोन यूज़ करते हैं ज़्यादातर, जो जिनको पसंद है उनके लिए खबर है। तो बेसिकली Xiaomi एक न्यू फ़ोन यहाँ पे लॉन्च करने जा रही है जिसका प्राइस यहाँ पे पचास हज़ार रुपीज़ होने वाला है, ठीक है। अभी बेसिकली दो स्मार्टफोन्स है, एक आपका यहाँ पे Redmi Note 13 Pro Plus 5G जिसका प्राइस यहाँ पे थर्टी वन थाउजेंड है, और एक स्मार्टफोन है Xiaomi 14 जिसका प्राइस यहाँ पे सत्तर हज़ार रुपये है। तो कंपनी चाहती है कि इन दोनों जो स्मार्टफोन के बीच में कोई एक स्मार्टफोन लॉन्च किया जाए जिसका प्राइस यहाँ पे Xiaomi, Xiaomi 14 से कम हो and Redmi Note 13 Pro Redmi Note 13 Pro Plus से ज़्यादा हो, ठीक है। यानी कि पचास हज़ार के आसपास जो है इसका प्राइस रखा जाएगा। एंड यहाँ पे उसी तरह आपको यहाँ पे इसके जो स्पेसिफिकेशंस है वो भी देखने को मिलने वाला है। फिलहाल तो यहाँ पे कुछ खास लिखा नहीं गया है क्या कुछ आपको उसमें देखने को मिलने वाला है, बट मैं एक चीज़ आप लोगों से पूछना चाहूँगा, फिफ्टी थाउजेंड में आप एक आईफोन लेना पसंद करोगे, मतलब और कुछ पैसा डाल के, या फिर आप Xiaomi का फ़ोन लेना पसंद करोगे, यानी कि एंड्रॉयड वर्सेस आईफोन का यहाँ पे मैटर हो गया है, तो आप कौन सा लेना पसंद करोगे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। अगर मेरे पास इतने पैसे होते हैं एंड मेरे पास ऑप्शन होता है तो मैं तो आईफोन लूँगा, एंड आप क्या लोगे मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना। गाइस अगली खबर यहाँ पे एप्पल आईफोन एस ई फोर को लेकर आ रहा है। मतलब आपको पता होगा कि एप्पल का एक यहाँ पे मॉडल चलता है एस ई करके, आईफोन एस ई, जो कि एक थोड़ा सा स्मॉलर वर्जन होता है आईफोन का ही, एंड इस पर कुछ फीचर्स आप लोगों को एंड कुछ स्पेसिफिकेशन वगैरह थोड़े से कम आपको देखने को मिलते हैं। तो आईफोन एस ई फोर यहाँ पे लॉन्च होने वाला है, जिसमें बोला जा रहा है कि उसका जो डिस्प्ले होगा वो थोड़ा सा बेटर होगा एंड उसकी जो बैटरी है वो भी थोड़ी सी बेहतर होगी बाकी यहाँ पे आईफोन एस ई मॉडल से, एंड जो है वो काफ़ी कुछ अच्छा आपको फीचर्स वगैरह देखने को मिलने वाला है। तो आप एक आईफोन एस ई लेना पसंद करोगे या फिर एक नॉर्मल आईफोन लेना पसंद करोगे, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना। तो गाइस खबरें होती है खत्म, आज की इस वीडियो में इतना ही। गर्मी बहुत ज़्यादा है इसलिए वीडियो को बहुत जल्दी एंड कर रहा हूँ। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो करो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।